Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी अपने प्रीवियस वीडियो में जो चार दिन या पाँच दिन पहले मैं वीडियो अपलोड किया था, तब मैं आपको केनरा बैंक लिमिटेड में एंट्री दिलवाया था दोस्तों। एंट्री हमारा 205 से लेके 194 या 195 के इन बिटवीन हम लोगों की एंट्री हुई थी। जब स्टॉक में वीडियो रिकॉर्ड किया था, स्टॉक 199 रुपीस के पास था। इसका मतलब ये है कि अभी स्टॉक के अंदर हम लोगों को तीन से चार रुपए का लॉस चल रहा है, ज्यादा लॉस नहीं चल रहा है। तो हमारे सब्सक्राइबर्स में कई सब्सक्राइबर्स ने एंट्री लिए हैं। एंट्री लेने के बाद स्टॉक थोड़ा बहुत ही नीचे गया, ज्यादा भी नहीं गया, थोड़ा बहुत ही नीचे गया। अब ये जो थोड़ा बहुत नीचे गया है, पैनिक हो रहा है और कई लोगों ने एंट्री नहीं लिया है केनरा बैंक में और काफी मैसेजेस भी आ रही थी, Queries भी आ रही थी केनरा बैंक में हो क्या रहा है। तो दोस्तों मैं क्लियर विजन देता हूं आपको, आप भी समझिए, इसका टाइम फ्रेम भी समझा दूंगा आज के वीडियो में। अभी प्रॉपर ब्रेकआउट देखो यहाँ पे है 190 का, ठीक है। अभी 190 से केनरा बैंक लिमिटेड अगर नजदीक से देखो तो यहाँ पे ट्रेंड चेंज हुआ है, ब्रेकआउट का सपोर्ट पकड़ा है। अगर ये ब्रेकआउट का सपोर्ट ब्रेक करता तो इसके अंदर सेकेंड ब्रेकआउट का लेवल यहाँ पे है, जिधर मैं आपको 170 पे एवरेज बताया था। 170 पे मैं खुद आपको एवरेज बताया था दोस्तों। अभी यहाँ पे 170 का तो एवरेज छोड़ो, 170 तक तो जाएगा नहीं। और दूसरी बात इसके अंदर इंडिकेशन ये है कि यहाँ पे डिविडेंड मिल रहा है, जून के महीने में डिविडेंड मिलने वाला है 6.50 पैसे का डिविडेंड मिलने वाला है। जब तक स्टॉक क्या करेगा पता है, जब तक स्टॉक बायर कैच करने की कोशिश करेगा और बायर को पैनिक करने की कोशिश करेगा थोड़ा बहुत नीचे लेके जाते हुए। डरने वाली बात नहीं है, 100% आपको केनरा बैंक के अंदर रैली देखने को मिलेगा। और मैं आपको प्रीवियस टाइम समझा चुका हूं, हमारा ब्रेकडाउन लेवल 230 पे है, पर हम लोग 230 के टारगेट नहीं लेंगे। हमारी एंट्री अगर 205 से लेके 196 या 197 के इन बिटवीन हो रही है तो हमारे टारगेट क्या होंगे इधर, हमारे टारगेट 218 होंगे शॉर्ट टर्म एंड प्रोफेशनल होंगे 225। अगर हम लोग यहाँ पे फाइनल टारगेट पकड़ रहे हैं तो अचीव होने के बाद तो हमारा 238 का लेवल होगा। ये, ये लेवल इसलिए होगा क्योंकि हम लोग परसेंटेज के हिसाब से प्रॉफिट बुक करते हैं। तो यहाँ पे 20% है, 20% में एंट्री आपकी कहीं पे भी हुई हो, आपको 15% इसके अंदर मुनाफा निकलना सही है।
पंद्रह परसेंट मुनाफा आपको इसमें निकलेगा। तो इस पंद्रह परसेंट के हिसाब से बीस परसेंट की रैली में कितना मुनाफा हो सकता है, पंद्रह से लेके दस परसेंट, तो किधर भी नहीं जाएगा। ऊपर से लूज कैंडल फॉर्मेशन है। चलो अब ये पूरी बात सही है, तो अभी हमारा आरएसआई क्या बोल रहा है, क्योंकि आरएसआई पे हम लोग क्या करते हैं, पोजीशन पकड़ते हैं। तो अब हमारा आरएसआई क्या बोल रहा है, आरएसआई अंडर बॉटम फिशिंग है, अंडर बॉटम फिशिंग है मिड ऑफ कंसोलिडेशन के साथ, जिधर स्टॉक के अंदर इमीडिएट रैली आएगा। बस ये डिविडेंड की घोषित करने के बाद जैसे जैसे पब्लिक को इंटरेस्ट आएगा, अरे डिविडेंड दे रहा है खरीदे खरीदे, उसके बाद केनरा बैंक के अंदर रैली देखने को मिलेगी। जो रैली आपको विद इन फिफ्टीन डेज या इन बिटवीन 25 टू 28 डेज के अंदर देखने को मिलेगी। और मार्केट में एक महीने में 22 डेज होते हैं, तो अगर सैटरडे संडे निकाल भी तो कुछ छुट्टी वुट्टी आ गया तो 18 और 20 दिन ही मार्केट में होते हैं, तो एक महीने का मार्केट नहीं होता, वो दिमाग से निकाल दो। साइकोलॉजी से अगर आप दिमाग लगा के सोचो तो प्रॉपरली इसमें डेढ़ महीने का टाइम लगेगा, ठीक है। तो इस डेढ़ महीने के टाइम फ्रेम में शॉर्ट टर्म में आपके टारगेट अचीव हो जाएंगे। तो जो अभी तक एंट्री नहीं लिए हैं, हंड्रेड परसेंट केनरा बैंक के अंदर एंट्री ले लीजिए।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, telegram channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप ज्वाइन नहीं किए हो तो ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको मार्केट में कोई प्रॉब्लम है या कोई दिक्कत है, कोई स्टॉक में अटके हुए हो और वो स्टॉक में काफ़ी समय से अटके हो, कहीं पे एवरेज करके निकलना नहीं आ रहा है, आपको प्रॉपर लर्निंग की ट्रेनिंग चाहे, चाहे वो ऑप्शन हो चाहे वो इक्विटी हो, आप मेरे इंस्टाग्राम पेज मुझे डीएम कर सकते हो। For intraday live test stock market update के लिए आप मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टाग्राम में आप डायरेक्ट डीएम करिए, आपके मैसेज का रिप्लाई मैं आपको दूंगा दोस्तों।
केनरा बैंक लिमिटेड का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। 15 मिनट्स के हिसाब से आज बैंकिंग स्टॉक, पीएसयू बैंक सभी के अंदर प्रेशर ऑन सेलिंग होना चाहिए था, पर आज मार्केट में सेलर को कैच किया है मंडे लाइव मार्केट में स्टॉक को गिराने के लिए। और बैंक निफ्टी सभी मंडे लाइव मार्केट का फर्स्ट हाफ आपको थोड़ा बहुत पॉजिटिव जाने के बाद सेलिंग ही दिखेगा। तो मैं कंप्लीटली सजेस्ट कर रहा हूँ केनरा बैंक लिमिटेड आप मंडे लाइव मार्केट में ऑन सेलिंग ही ट्रेड करिए। 20 मई 2022 फ्राइडे केनरा बैंक का क्लोजिंग है 194.20 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर 23 मई 2022 फ्राइडे के लिए। फ्राइडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।